हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आप सभी लोगों का स्वागत है Optimum Education Guidance पे। जैसा कि हमारा एमसीक्यू बैच सीरीज चल रही थी, हमने कल एक क्वेश्चन दिया था कि किस कारण से तारों में प्लाज्मा बनता है? उच्च दाब के कारण, निम्न दाब के कारण, उच्च ताप के कारण या उच्च आयतन के कारण। Due to which plasma is formed in stars? Due to high pressure, due to low pressure, due to high temperature या ड्यू टू हाई वॉल्यूम। तो किसके कारण तारों में प्लाज्मा बनता है? तो अगर जिसने भी कल हमारी वीडियो देखा होगा तो उससे ये आंसर जरूर बन जाएगा। और अगर अभी भी आप लोगों ने नहीं देखा है तो एक बार आप Optimum Education Guidance चैनल पे जाइए और वहां से सीटेट एमसीक्यू बैच की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको आप विजिट कीजिए, वहां से आपको ये मिल जाएगा, राइट। तो इसका जो हमने बताया था कि कितनी अवस्थाएं होती हैं, तीन अवस्थाएं मुख्य रूप से, ठोस, द्रव, गैस। और जो चौथी है वह कौन सी होती है? प्लाज्मा। और जो पांचवी होती है वह कौन सी होती है? बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो जो चौथी अवस्था है ये कहाँ पॉसिबल होती है? हाई टेम्परेचर पे, राइट। तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा? उच्च ताप के कारण। राइट आंसर अपना क्या जाएगा? Due to high temperature, right. तो अब हम अपना आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि लुईस के अनुसार अम्ल OH आयन देते हैं, H plus ion देते हैं, या इलेक्ट्रॉन युग्म लेते हैं, या इलेक्ट्रॉन युग्म देते हैं। तो लुईस ने एक थ्योरी दिया था अम्ल और क्षार को लेके। तो उन्होंने क्या कहा था कि उन्होंने उनकी थ्योरी में उन्होंने एक अवधारणा दी थी कि जो इलेक्ट्रॉन युग्म, जो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्राही, इलेक्ट्रॉन युग्म को जो ग्रहण करते हैं वह क्या कहलाते हैं? अम्ल कहला, अम्ल कहलाते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन युग्म दाता यानी कि जो इलेक्ट्रॉन युग्म को देते हैं, डोनर होते हैं, वह क्या कहलाते हैं? क्षार, बेस कहलाते हैं, राइट। ये क्या है? एसिड और ये बेस। और एक और साइंटिस्ट थे, कौन थे? ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी, दो मिलके एक सिद्धांत दिया था, ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी का सिद्धांत। उसमें उन्होंने क्या बोला था कि जो हाइड्रोजन आयन देते हैं, जो हाइड्रोजन आयन देते हैं वह क्या होते हैं? एसिड होते हैं। और जो हाइड्रोजन आयन ग्रहण करते हैं क्या करते हैं? ग्रहण करते हैं, वह क्या कहलाते हैं? बेस कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा कि जो इलेक्ट्रॉन युग्म लेते हैं यानी ग्रहण करते हैं वह क्या कहलाते हैं? अम्ल कहलाते हैं लुईस के अनुसार, राइट। अगर ब्रांस्टेड एंड लॉरी के अनुसार पूछता तो अपना कौन सा जाता है? H प्लस आयन देते हैं, ये जाता, राइट। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा समांगी मिश्रण है? देखो, जो मिश्रण, मिश्रण दो प्रकार से होता है, एक समांगी और विषमांगी मिश्रण, राइट। तो पहले मिश्रण समझिए कि मिश्रण है क्या। जब दो या दो से अधिक यौगिक, दो या दो से अधिक यौगिक मिलते हैं तो वह क्या कहलाता है? मिश्रण कहलाता है। दो या दो से, दो या दो से अधिक यौगिकों का मिलना क्या कहलाता है? मिश्रण कहलाता है, मिश्रण कहलाता है। और ये कितने प्रकार से होता है? दो प्रकार से, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण। अब जब समांगी मिश्रण क्या है? होमोजीनियस और विषमांगी हेट्रोजीनियस। जब समांगी मिश्रण में क्या होता है कि जब दो यौगिक किसमें एक निश्चित अनुपात में, समान अनुपात में मिलते हैं तो वह क्या कहलाता है? समांगी मिश्रण कहलाता है। और विषमांगी मिश्रण में जब, यानी कि जब दो यौगिक असमान यानी अनिश्चित अनुपात में मिलते हैं वो क्या कहलाता है? विषमांगी मिश्रण। और समांगी मिश्रण में क्या आ जाएगा? O2 आ जाएगा, एग्जाम्पल N2 और ये CO2, ये क्या कहलाते हैं? ये कैसे हैं? समांगी मिश्रण के उदाहरण हैं। और विषमांगी मिश्रण में क्या आ जाएंगे? जैसे बालू एवं लोहे के बुरादे मिलना, किसके? बालू एवं लोहे के बुरादे मिलते हैं। और जल तथा वसा का मिश्रण, यानी जल तथा वसा में मतलब किसका हो गया? दूध का मिश्रण, सॉरी दूध। तो ये जल और वसा का मिश्रण कैसा होता है? दूध। तो ये कैसा होते हैं? ये विषमांगी मिश्रण है। तो इसमें क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा समांगी होमोजीनियस मिक्सचर, तो होमोजीनियस मिक्सचर अपना कौन सा आ जाएगा? मेथेनॉल और जल। B is the correct option, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं कि अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है? टिंडल प्रभाव, टिंडल प्रभाव आप लोगों को मालूम है कि टिंडल प्रभाव क्या है। चलिए एक बार टिंडल प्रभाव चल देख लेते हैं। टिंडल इफेक्ट।
राइट। टिंडल इफेक्ट क्या है? यानी कि टिंडल इफेक्ट में क्या होता है, जब कोई प्रकाश की किरण, किसकी? प्रकाश की किरण, किससे? एक कोलाइडी विलयन यानी केमिकल मिक्सचर से, जब कोई प्रकाश की किरण कोलाइडी विलयन मतलब केमिकल मिक्सचर से होकर गुजरती है तो क्या होता है? प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, प्रकाश का मार्ग दिखाई देता है। ऐसा प्रभाव क्या कहलाता है? टिंडल प्रभाव कहलाता है। तो जैसे कि आप लोग एग्जाम्पल के रूप में, जैसे पुराने जो घर खपड़ैल खप्पर खपरैल वाले जो घर होते हैं उनमें से छोटे से छिद्र होते हैं, तो उनमें से देखना कि जो प्रकाश की किरण आती है तो उसमें देखना कि छोटे-छोटे धूल के कण दिखाई देते हैं, वायु के कण दिखाई देते हैं, है ना। तो ये किसके कारण, किसके इफेक्ट के कारण दिखाई देते हैं? टिंडल प्रभाव के कारण। या आप घने जंगलों में जाना और घने जंगल में जाओगे और धूप के धूप के समय आप देखोगे कि जो प्रकाश की किरण आ रही है, प्रकाश की किरण में क्या छोटे-छोटे कण दिखाई दे रहे हैं, है ना। ये किसके कारण, किसके कारण पॉसिबल हो पा रहा है? टिंडल प्रभाव के कारण। या कि आप जब अ, आप सिनेमा घरों में भी देखना, सिनेमा घरों में जो लाइट पीछे से लाइट पड़ती है ना, तो जब प्रकाश पड़ता है तो आप देखना कि उस पे जब प्रकाश गुजरता है, उन प्रकाश के बीच मार्गों में क्या छोटे-छोटे कण आपको दिखाई देंगे। ये किससे होता है? टिंडल प्रभाव के कारण। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा कि नमक का घोल या कॉपर सल्फेट का विलयन या स्टार्च विलयन या उपरोक्त में से सभी। तो जो टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करेगा वह कौन सा होगा? सी नंबर, स्टार्च विलयन। C is the correct option, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या कहता है? स्तंभ एक एवं स्तंभ दो को सुमेलित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट के द्वारा प्रयोग द्वारा सही विकल्प को चुनिए। सीटेट में ऐसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं और ये सीटेट के ऐसे फेवरेट का रहते हैं क्वेश्चन, इसलिए आप जितने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उनको आप ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करें अगर आपको पहली बार या आपको सीटेट क्रैक करना है तो, राइट। और अगर यदि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं तो आप हमारे Telegram channel Optimum Education Guidance से जुड़ जाइए और वहां आपको सभी ईयर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पीडीएफ रूप में मिल जाएंगे। तो इसलिए आप एक बार Optimum Education Guidance के टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, राइट।
तो क्या है ऊर्ध्वपातन? ऊर्ध्वपातन मतलब सब्लिमेशन। सब्लिमेशन की हमने कल बताया कि सब्लिमेशन है क्या, कि जब ठोस से डायरेक्ट किसमें, गैस में परिवर्तन हो जाए। लेकिन इसमें क्या पूछा है कि तो इसमें क्या होगा कि इस विधि का उपयोग ऐसे ठोसों के मिश्रण को पृथक करने में किया जाता है जो अवाष्पशील ठोस से ऊर्ध्वपातित हो जाते हैं। तो इसका ए का क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। तो ए का फोर्थ देख लीजिए, इसमें क्या है, एक सी नंबर, सी बस में ए का फोर्थ है तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा, सी जाएगा। अगर आपको टाइम बचाना है तो आपको ऐसी ट्रिक अपनाना पड़ेगा, और एक बार चेक कर भी लेते हैं, है ना। अगर आपको टाइम बचाना है तो आप डायरेक्टली ऐसे कर सकते हैं, लेकिन, लेकिन फिर भी अभी अपने पास टाइम है तो आप एक बार, हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। तो ए का क्या हुआ, चार, और बी का क्या है, निर्वात आसवन। निर्वात आसवन में क्या होता है कि जो ऐसे द्रव को पृथक्करण किया जाता है जो क्वथनांक से पहले विघटित हो जाते हैं। तो बी का क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, है ना। और वाष्पन, वाष्पन में यानी कि जो विधि में विलायक को पुनः प्राप्त नहीं किया जाता, अगर वाष्पित हो गए तो क्या उनको प्राप्त कर पाओगे, नहीं पर कर पाओगे। तो सी का क्या हो जाएगा, एक। और डी का यानी क्रिस्टल, क्रिस्टल को जो यानी किसी विलायक में उपस्थित अशुद्धियों तथा कार्बनिक यौगिकों की घुलनशीलता को पृथक करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, क्रिस्टलन मेथड का। तो डी का क्या हो जाएगा, दो। तो अपना C is the right answer, C is the correct option हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित में से उत्क्रमणीय परिवर्तन है। उत्क्रमणीय परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन है या भौतिक परिवर्तन है या ए व बी दोनों। Which of the following is a reversible change, chemical changes, physical change या बोथ ए एंड बी। अब देखो उत्क्रमणीय परिवर्तन, देखो उत्क्रमणीय परिवर्तन और अनुत्क्रमणीय परिवर्तन, उत्क्रमणीय परिवर्तन दो प्रकार से परिवर्तन, उत्क्रमणीय हो गया और अनुत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय, ठीक। तो उत्क्रमणीय परिवर्तन में क्या होता है कि जो हमारा अभिकारक है, जो हमारा प्रोडक्ट है, है ना, सॉरी, जो हमारा अभिकारक है, जो हमारा अभिकारक है वह क्या होगा कि वह उत्पाद में चेंज हो जाएगा और उत्पाद से हम उसको किसमें, अभिकारक में पुनः प्राप्त कर सकते हैं। तो ऐसा चेंज कैसा होगा, रिवर्सिबल। रिवर्सिबल चेंज मतलब यानी उसको हम रिवर्स कर सकते हैं। तो ऐसा क्या कहलाता है, उत्क्रमणीय परिवर्तन। और ऐसा परिवर्तन क्या कहलाता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। यानी कि उसमें हम उसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन जो उसका गुण है उसको हम उसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं। वह कौन सा कहलाता है? भौतिक परिवर्तन। जैसे हम पानी हो गया, राइट, पानी को हम क्या करते हैं? बर्फ में बदल सकते हैं, है ना, और जो बर्फ को बर्फ को हम पुनः पानी में भी बदल सकते हैं। तो ये कैसा परिवर्तन हुआ? उत्क्रमणीय परिवर्तन। और अनुत्क्रमणीय में अगर उसको हम एक बार चेंज कर दिए हैं तो वह दोबारा रिवर्स नहीं हो सकती है। अगर उसको उत्पाद बना दिए तो वह उत्पाद से फिर अभिकारक नहीं बन पाएगी। तो ऐसा परिवर्तन कौन सा कहलाएगा? अनुत्क्रमणीय। और केमिकल चेंजेस यानी रासायनिक परिवर्तन। जैसे अगर कोयला है तो अगर कोयला को हम किस में जला दिए और उसको किस में परिवर्तन कर दिए? राख में, तो क्या राख से पुनः कोयला बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। तो ऐसा परिवर्तन क्या कहलाएगा? अनुत्क्रमणीय परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। तो उत्क्रमणीय परिवर्तन, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? B number, B is the correct option, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण में कौन सा परिवर्तन होता है? प्रकाश संश्लेषण, photosynthesis, which change take place in photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस में कौन सा परिवर्तन होगा? उत्क्रमणीय परिवर्तन होगा या रासायनिक परिवर्तन होगा या उपयुक्त में से दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अब देखिए प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस क्या होता है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड और जल किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट, सूर्य के प्रकाश में, किसमें? क्लोरोफिल में, क्लोरोफिल में क्या बनाते हैं? भोजन, C six H twelve O six, क्या है ये? ग्लूकोज, और हाइड्रोजन निकल जाएगा और अपना ऑक्सीजन निकल जाएगा, है ना। और इसको बैलेंस कर लेते हैं, यहाँ पे छः आ जाएगा, यहाँ पे भी छः। तो क्या अगर जो कार्बन डाइऑक्साइड और जल को हमने किस में कर दिया कि ग्लूकोज में बना दिया, तो क्या ये फिर से पुनः दोबारा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो ये कैसा चेंज हुआ? रासायनिक परिवर्तन हुआ। कैसा? अनुत्क्रमणीय परिवर्तन हुआ, इनरिवर्सिबल प्रोसेस हुआ, राइट। ये कौन सा चेंजेस है? रासायनिक परिवर्तन। तो फोटोसिंथेसिस में, प्रकाश संश्लेषण में कौन सा परिवर्तन होता है? रासायनिक परिवर्तन। और जो रासायनिक परिवर्तन है इसके अलावा किस किस में होता है? जो केमिकल चेंजेस किस में हो गया? श्वसन में और पाचन में, इनमें सब में किस में हो, इनमें सब में क्या होता है? अनुत्क्रमणीय इनरिवर्सिबल प्रोसेस होती है, रासायनिक चेंजेस, केमिकल परिवर्तन होता है, राइट। किण्वन हो गया, किण्वन हो गया, है ना, और प्रकाश संश्लेषण, ये तो अपना हो ही गया, फोटोसिंथेसिस। इनमें सब में क्या होता है कि केमिकल चेंजेस, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है? भौतिक परिवर्तन नहीं है मतलब भौतिक परिवर्तन नहीं है तो क्या होगा? केमिकल चेंजेस, यानी अतु, अति सॉरी अनुत्क्रमणीय परिवर्तन पूछा है, तो इनमें से क्या कौन सा अनुत्क्रमणीय परिवर्तन होगा? भौतिक परिवर्तन नहीं है। ठोस का द्रवों में पिघलना, ये तो कैसा है? भौतिक। ये भी गैसों का द्रवों में द्रवीकरण, ये भी भौतिक परिवर्तन है। पदार्थों का किण्वन कैसा है? ये केमिकल चेंजेस है। अभी हमने बताया था कि किण्वन, पाचन, श्वसन, फोटोसिंथेसिस ये कैसे हैं? सभी केमिकल चेंजेस हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? C number, C is the correct option, fermentation of substance, right. जैसे ठोसों का द्रवों में पिघलना, ठोसों का द्रवों मतलब कि जैसे बर्फ हो गया, बर्फ को पानी में पिघलाएंगे फिर से पानी को हम बर्फ में बना सकते हैं, ये कैसा है? भौतिक परिवर्तन है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अपना। जल में नमक को मिलाने के कारण, जल में नमक को मिलाने के कारण क्या होगा? क्वथनांक बढ़ेगा या क्वथनांक घटेगा या क्वथनांक प्रभावित नहीं होता है या क्वथनांक हिमांक बढ़ता है। अगर आप लोगों ने कल की वीडियो देखा होगा तो इसको हमने क्योंकि जल एवं नमक का ही उदाहरण लेके बताए थे, तो वो अगर आपने कल देखा होगा तो आपको ये आंसर बन जाएगा। तो चलो एक बार फिर से बताए दे रहे हैं कि अगर हम कोई चलो बीकर लिए, है ना, बीकर में क्या भर दिए? जल भर दिए, पानी, और उसमें क्या डाल दिए? नमक डाल दिए, है ना। अब क्या कहिए कि उसको गर्म करेंगे, तो गर्म करेंगे तो क्या होगी? उसकी विलेयता बढ़ेगी, यानी कि जैसे ही उसको गर्म करेंगे हम तो वो अधिक घुलेगा, तो यानी कि उसको क्या विलेयता बढ़ेगी, मतलब बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा, यानी कि क्वथनांक बढ़ता है। तो जल में मिलाने के कारण क्या होता है? क्वथनांक बढ़ता है, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? इंक्रीज होता है। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर, क्वथनांक बढ़ता है, राइट। और ये जो परिवर्तन है, ये परिवर्तन कैसा होता है नमक में पानी वाला? भौतिक परिवर्तन, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं।
कि निम्न में से विषमांगी मिश्रण नहीं है। अभी हमने समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण दोनों बताया था, तो इसमें से क्या होगा कि विषमांगी मिश्रण नहीं है, मतलब समांगी मिश्रण पूछा है कि समांगी मिश्रण कौन है, यानी कि उस क्वेश्चन को अपन दूसरे रूप में भी देख सकते हैं ना। तो K two C R two O seven का जल में मिश्रण या वायु O two N two C O two का समांगी मिश्रण या गन पाउडर या मिट्टी। तो इस पे राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। ये कैसा है अपना? समांगी मिश्रण। और जो गन पाउडर है ये कैसा होता है? विषमांगी मिश्रण होता है, हेट्रोजीनियस। जो अपना गन पाउडर है, गन पाउडर किस किस से मिलकर के बना होता है? इसमें चारकोल मिला होता है, चारकोल मिला होता है, सल्फर मिला होता है और पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट मिला होता है। तो ये कैसा है? विषमांगी मिश्रण। और जो मिट्टी है, मिट्टी में तो आप लोग जानते हैं कई तत्व मिले रहते हैं, धूल और धूल के कण, ये सब चीजें। तो कैसा है मिट्टी भी कैसा हुआ? विषमांगी मिश्रण में आएगा, है ना। तो समांगी मिश्रण पूछा तो समांगी मिश्रण। लेकिन क्या होता है कभी-कभी जो वायु है ना, वायु में भी अगर धुएं के कण मिल गए या धूल के कण मिल जाएं तो वह कैसा मिश्रण कहलाएगा? विषमांगी मिश्रण। लेकिन यहाँ पे पर्टिकुलर बोल दिया कि O two, N two और सी ओ टू का समांगी मिश्रण है, तो वह कैसा होगा? समांगी मिश्रण ही होगा, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? Which of the following is a chemical change? मक्खन का खट्टा होना, मतलब मक्खन का खट्टा होना मतलब क्या हो गया यहाँ पे? एसिड का फॉर्मेशन हो गया। किसका? एसिड का। तो ये आपको तो समझ में आ ही गया कि कौन सा चेंज होगा। सी ओ टू से स-, सूखी बर्फ बनना, एक प्लेटिनम तार का गर्म होना, लोहे का चुंबकीकरण, ये सभी कैसे हैं? फिजिकल चेंजेस हैं, भौतिक परिवर्तन है, है ना। कि सी ओ टू से सूखी बर्फ बना रहे हैं और सूखी बर्फ से ड्राई आइस से हम फिर से उसको सी ओ टू में कन्वर्ट कर देंगे। एक प्लेटिनम तार का गर्म करना, प्लेटिनम तार को गर्म करते हैं फिर उसको किसी दूसरे, अ, आकार में ढालेंगे तो वो कैसा ही रहेगा? प्लेटिनम ही रहेगा। लोहे का चुंबकीकरण, केवल उसमें चुंबक का गुण आया, ना कि उस लोहा दूसरे उस, अ, उसमें चेंज हुआ है। और मक्खन का खट्टा होना मतलब उसका वही चेंज हो गया है, तो क्या होगा? एसिड उसमें नया वो गुण आ गया, तो ये क्या होगा? मक्खन का खट्टा होना, ये कैसा है? Chemical change. तो अपना रासायनिक परिवर्तन पूछा है तो क्या हो जाएगा? A is the right option, A is the correct option, source of sourness of butter.
राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन सी प्रक्रिया रासायनिक प्रक्रिया का उदाहरण है, यानी केमिकल चेंजेस, केमिकल प्रोसेस का पूछा है, है ना। तो दो विलयशील पदार्थों को घोलकर नया विलयन बनाना, श्वसन की प्रक्रिया या बर्फ का बनना या उपरोक्त सभी। अब देखो, दो विलयशील पदार्थों को घोलकर बनाना, अगर दो विलयशील, विलयशील जैसे अपन पानी मान लिए या पानी प्लस नमक हो गया, है ना, तो इनको पदार्थों को घोलकर नया विलयन बनाना, तो ये क्या केमिकल प्रक्रिया है? नहीं। तो इसमें केमिकल प्रोसेस कौन सी हो जाएगी अपनी श्वसन की प्रक्रिया। हमने अभी पहले भी बताया था कि केमिकल में कौन-कौन सी आती हैं, जैसे अपना श्वसन हो गया, फोटोसिंथेसिस हो गया, पाचन हो गया, ये सभी क्या है, केमिकल है, अनुत्क्रमणीय प्रोसेस है, है ना। तो इस पे बी अपना क्या जाएगा, right answer B, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया यह निर्धारण करने में मदद करती है कि रासायनिक अभिक्रिया हुई है या नहीं? केमिकल रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन हम कैसे तय करेंगे कि केमिकल रिएक्शन हुई है या नहीं? अवस्था में परिवर्तन, गैस का उत्सर्जन या रंग बदलना या उपयुक्त में से सभी। अगर अवस्था में परिवर्तन, दूध से दही बन गया तो केमिकल प्रोसेस हुई, इससे हम तय कर सकते हैं। गैस का उत्सर्जन हुआ, अगर गैस का उत्सर्जन हो गया तो इससे भी हम तय कर पाएंगे। रंग बदलना, अगर रंग भी चेंजेस हो गया है तो, जैसे कि अगर कोई पदार्थ है, है ना, अगर उसको बहुत दिनों तक रख देते हैं तो वो सड़ जाएगा, उसका कलर चेंज हो जाता है, तो केमिकल प्रोसेस हो जाती है, तो इससे भी हम तय कर पाते हैं कि इसमें रासायनिक अभिक्रिया हुई है, तो उपयुक्त में से सही अपना राइट आंसर जाएगा, डी नंबर, राइट। तो D is the correct option, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है। Ammonium chloride, ammonium chloride N H four C L, जो N H four C L ammonium chloride को हम क्या बोलते हैं, नौशादर। इसमें कौन सा गुण पाया जाता है, सब्लिमेशन का, ऊर्ध्वपातन का गुण पाया जाता है। और जो नेप्थलीन, सॉरी, जो अमोनियम क्लोराइड के अतिरिक्त किसमें पाया जाता है, नेप्थलीन हो गया, कपूर हो गया और आयोडीन हो गया, इनमें भी किसके गुण पाए जाते हैं, किसके गुण पाए जाते हैं, ऊर्ध्वपातन के, सब्लिमेशन के गुण पाए जाते हैं, राइट। तो अगर क्या पूछा है कि अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन मतलब एच टू ओ जल मिला हुआ है, तो क्या होगा? वह अम्लीय होगा या क्षारीय होगा या उदासीन या रंगीन, राइट। तो अगर एन एच अम्लीय विलयन है तो जो एन एच फोर है वह किस किस में टूट जाएगा? एन एच फोर और सी एल माइनस में, राइट। और जो हमारा जल है ये भी किस में टूटेगा? हाइड्रोजन एच प्लस और ओ एच माइनस में। तो इससे कौन जुड़ जाएगा? H plus C L minus ये जुड़ जाएगा, और इससे कौन जुड़ जाएगा अपना? एन एच फोर और ओ एच। तो ये क्या बना लेगा कि ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा, मतलब ये क्या हुआ? क्षार हो गया, है ना। और ये क्या बना लिया? H प्लस सी एल मतलब एच सी एल बना लिया। और एच सी एल क्या होता है? अम्ल होता है, है ना, अम्ल बना लिया। ये एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना लिया। और ये एच सी एल कैसा होता है? ये प्रबल अम्ल होता है। और जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड होता है ये कैसा होता है? दुर्बल क्षार होता है। तो अब ये प्रबल अम्ल है और वो दुर्बल क्षार है, तो ज़्यादा किसकी वहां पे प्रियोरिटी हुई? प्रबल अम्ल की ही होगी। तो जो अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन है वह कैसा होगा? अम्लीय होगा, राइट। तो A is the right option अपना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। स्तंभ फर्स्ट खोज एवं स्तंभ टू में किसका नाम है? वैज्ञानिकों का, यानी कि स्तंभ एक में खोज है कि खोज क्या हुई है और दूसरे में वैज्ञानिक का नाम कि इन वैज्ञानिक ने किसकी खोज की है। तो उसके अनुसार हमको सही विकल्प चुनना है, सही विकल्प को चुनिए। तो न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की है? तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की है? चैडविक ने। तो ए का दो, अब ए का दो देख लीजिए, सी, यानी सी इस पे अपना राइट आंसर जाएगा। ये हम पहले से ही बताए दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पे दो किसी का है ही नहीं ना। हाँ, अब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? जे जे थॉम्सन ने। तो बी का क्या हो जाएगा अपना? तीन। और सी प्रोटॉन, प्रोटॉन की खोज किसने की है? गोल्डस्टीन ने। तो सी का क्या हो जाएगा? एक। और डी परमाणु सिद्धांत, परमाणु सिद्धांत किसने दिया है? जॉन डाल्टन ने। तो अपना क्या हो गया? फोर। तो दो तीन एक चार, देख लीजिए ये सी अपना राइट आंसर हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं।
ऐसे आप लोग को सॉफ्ट माइंड पे अपना टाइम बचाना है तो आपको एक दो देख के जल्दी से करना पड़ेगा, राइट। अगर आप देख रहे हो कि यहाँ पे ए का दो हो रहा और यहाँ पे देखो एक चार तीन, यहाँ पे दो किसी का नहीं, तो आप कंफर्म कह सकते हैं कि यही हमारा राइट आंसर होगा। फिर आपको दूसरा कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। लेकिन अगर आपको कंफर्म करना है तो एक बार मिला सकते हो, बाकी अगर आपको टाइम बचाना है तो ऐसा कर सकते हैं, ये एक ट्रिक होती है। अब इसमें क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहलाता है, कहता है कि वे स्पीसीज जिनमें परमाणु क्रमांक, क्या परमाणु क्रमांक तथा द्रव्यमान संख्या दोनों भिन्न भिन्न हो परंतु न्यूट्रॉन की संख्या समान हो, वह है। देखो हमने कल क्या क्या बताया था कि अगर परमाणु संख्या, परमाणु क्रमांक समान हो और परमाणु भार यानी द्रव्यमान संख्या क्या हो, भिन्न हो, डिफरेंट, तो वो क्या कहलाता है, आइसोटोप्स यानी समस्थानिक कहलाता है। इसका एग्जाम्पल दिया था कि जो हाइड्रोजन होते हैं, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, कौन-कौन से, प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम। इनका क्या है, परमाणु क्रमांक सेम है, लेकिन परमाणु भार जो है वो क्या है, अलग है। सॉरी, इसका एक, दो और इसका तीन, इनके परमाणु क्रमांक सेम है लेकिन परमाणु भार अलग-अलग हैं, तो ये क्या हो कहलाता है ऐसा, आइसोटोप। और अगर जिसके परमाणु क्रमांक क्या हो, भिन्न हो और परमाणु भार द्रव्यमान संख्या क्या हो, सेम हो, वह क्या कहलाता है, आइसोबार्स, समभारिक कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आर्गन देख लीजिए, आर्गन का जो होता है परमाणु क्रमांक कितना होता है, अठारह, लेकिन इसका परमाणु भार कितना होता है, चालीस। और पोटेशियम, पोटेशियम का परमाणु क्रमांक उन्नीस और परमाणु भार चालीस, ये क्या हो गए, परमाणु क्रमांक तो क्या है, भिन्न है, लेकिन परमाणु भार क्या है, सेम है, तो वह क्या कहलाता है, आइसोबार, समस्थानिक। अब हमारा तो इन दोनों से अलग पूछा है ना कि जिसके परमाणु क्रमांक भी डिफरेंट हो और परमाणु भार यानी द्रव्यमान संख्या भी डिफरेंट हो, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या क्या हो, सेम हो, वह क्या कहलाएगा, समन्यूट्रॉनिक कहलाता है।
क्या कहलाता है? समन्यूट्रॉनिक। अब एग्जाम्पल की जैसे हाइड्रोजन हो गया, हाइड्रोजन का क्या है? परमाणु क्रमांक भी भिन्न है और परमाणु भार भी भिन्न हो गया। किससे? हीलियम से। हीलियम का परमाणु क्रमांक और परमाणु भार, लेकिन इसमें जो न्यूट्रॉन की संख्या होती है दो, वह क्या होती है? सेम, दोनों में दो दो पाई जाती है। तो क्या हो गया? ये कैसा है? समन्यूट्रॉनिक है। और एक और होता है सम इलेक्ट्रॉनिक, मतलब आइसो इलेक्ट्रॉनिक। आइसो इलेक्ट्रॉनिक मतलब यानी कि जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? समान होती है। जैसे कि नियॉन हो गया, मैं सॉरी नियॉन हो गया, सोडियम हो गया, एम जी प्लस टू हो गया, तो इनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? दस दस इनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या पाई जाती है, वो क्या होती है? इनमें सब में सेम पाई जाती है। तो ये ऐसे क्या कहलाते हैं? सम इलेक्ट्रॉनिक कहलाते हैं, राइट। तो इस पे अपना क्या जाएगा कि जिनका परमाणु क्रमांक तथा द्रव्यमान संख्या, परमाणु भार दोनों भिन्न है, दोनों भिन्न है, तो वह क्या कहलाएगा? समन्यूट्रॉनिक, और जिसकी न्यूट्रॉन संख्या समान है, राइट। तो सी अपना राइट आंसर हो जाएगा, समन्यूट्रॉनिक, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि दैनिक जीवन के निम्नलिखित उदाहरण पढ़िए तथा उचित विकल्प का चयन कीजिए। ए, जब भोजन खराब होता है तो वह दुर्गंध उत्पन्न करता है, क्या करता है? स्मेल करता है। और सेब के एक टुकड़े को जब कुछ क्षण से कुछ क्षण के लिए बाहर रखा जाता है तो वह भूरा हो जाता है। तो ये कैसे परिवर्तन है? इसमें केमिकल है, और ये कैसा है? इसमें भी केमिकल चेंजेस हो रहा है, है ना। चींटी के काटने से उत्पन्न जलन को शांत रखने के लिए कैलामीन का प्रयोग करते हैं। जो एक कैलामीन मेडिसिन होती है, इसको जलन हो गया या दर्द हो गया, इसमें यूज किया जाता है, राइट। तो कैलामीन क्या होती है कि वहां पे अगर दर्द हो रहा है तो उसको वो दर्द खत्म कर देगी, अगर जलन हो रही है तो कैलामीन लगाने से क्या होगा, जलन कम होना हो जाएगा। तो ये कैसा हो रहा है, वहां पे केमिकल चेंजेस हो रहे हैं। तो ए बी सी यानी तीनों केमिकल चेंजेस है अपना। इसमें क्या है, बी एक भौतिक परिवर्तन है, ये भी अपना गलत हो गया। ए और बी भौतिक परिवर्तन है, ये भी अपना गलत हो गया। सी सभी रासायनिक परिवर्तन है, तो अपना सी अपना क्या हो जाएगा, right answer, C is the correct option, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक उच्चतम मात्रा में हाइड्रोजन आयन देता है? हाइड्रोजन आयन कौन देता है सबसे अधिक मात्रा में? सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन, या दूधिया मैग्नीशिया, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, या नींबू रस, या जिसको हम लेमन जूस बोलते हैं, या अमाशय रस। तो कौन देता है सबसे अधिक हाइड्रोजन आयन? देखो हाइड्रोजन आयन यानी उच्चतम मात्रा में हाइड्रोजन आयन देने का मतलब क्या हुआ कि जिसका पीएच मान कम होगा। अगर यदि पीएच मान क्या है, कम है, तो वह क्या देगा? हाइड्रोजन आयन अधिक देगा। और जिसका पीएच मान क्या है, अधिक है, तो वह क्या है, हाइड्रोजन आयन क्या होगा, कम देगा। तो इसमें क्या है कि उच्चतम हाइड्रोजन आयन कौन देता है, मतलब जिसका पीएच मान क्या होगा, कम होगा। और जो पीएच मान है वो कैसे हम लोग डिसाइड करते हैं, तो एक पीएच स्केल होती है जीरो से लेकर के चौदह तक, जिसमें क्या होता है सेवन, जो सेवन नंबर सात होता है वह क्या होता है, न्यूट्रल उदासीन होता है। और जो पीएच स्केल है वह किसने दिया था, सोरेनसन ने दिया था। पीएच मतलब क्या होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन, राइट। तो अगर सात से क्या हो, अधिक हो, तो वह क्या कहलाता है, क्षार। और अगर यदि सात से कम है, सात से कम की ओर है, तो वह क्या है, अम्ल कहलाते हैं। तो अब सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड मतलब NaOH, ये क्या होगा, हाइड्रोक्साइड है, मतलब इसकी जो पीएच मान कितना होता है, दस होता है, राइट। तो क्या पीएच मान दस अधिक है तो ये क्या है, हाइड्रोजन कम देगा, है ना। अब देख लेते हैं आगे और किसका कितना हो रहा है। दूध ऑफ, दूध मैग्नीशिया, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, तो जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया MgOH का होल ट्वाइस, तो इसका भी क्या होता है, पीएच मान क्या होता है, अधिक होता है, हाइड्रोक्साइड है तो क्या हो जाएगा ये अपना, ये कि यानी कि पीएच कम ही देगा। और जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है इसका उपयोग हम किस में करते हैं, एंटा एसिड के रूप में करते हैं। किसमें, एंटा एसिड के रूप में। जो एसिडिटी हो जाती है ना, एसिडिटी, एसिडिटी को खत्म करने के लिए एंटा एसिड का उपयोग किया जाता है। एंटा एसिड, एसिड मतलब प्रति अम्ल। और नींबू रस, लेमन जूस, जो नींबू रस, नींबू रस, नींबू रस में कौन सा अम्ल पाया जाता है, साइट्रिक अम्ल।
तो साइट्रिक अम्ल का पीएच कितना होता है? दो से तीन होता है, है ना। तो अगर साइट्रिक अम्ल का दो से पीएच, दो से तीन पीएच है तो ये भी अधिक दे सकता है। लेकिन अमाशय रस, अमाशय रस मतलब गैस्ट्रिक जूस में कौन सा अम्ल पाया जाता है? HCl। तो जो HCl का पीएच कितना होता है? एक से लेकर एक दशमलव पाँच। तो यानी कि इसका पीएच मान क्या है? कम है। तो ये क्या करेगा? हाइड्रोजन आयन क्या देगा? अधिक देगा। तो और इसमें पूछा क्या है कि उच्चतम हाइड्रोजन आयन देता है, तो इसने इसमें क्या पूछा कि सबसे ज्यादा हाइड्रोजन आयन कौन देता है? तो कौन देता है? अमाशय रस। तो अपना डी क्या हो जाएगा? Right answer. अमाशय रस में कौन होता है? HCl, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। अम्ल एवं क्षार के परीक्षण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? Which is test, which is use to test acid and base. जो अम्ल और क्षार का परीक्षण है उसके लिए हम किसका उपयोग करते हैं, किसके आधार पर निर्धारित करते हैं कि ये अम्ल है या कि ये क्षार है? लिटमस पेपर, कोबाल्ट पेपर या अमोनिया पेपर या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अम्ल एवं क्षार का परीक्षण है वह किसके द्वारा किया जाता है? लिटमस पेपर के द्वारा। किसके द्वारा? लिटमस पेपर के द्वारा। तो लिटमस पेपर में क्या अम्ल क्या कर देता है? अम्ल नीले नीले को क्या कर देता है? लाल कर देता है। अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है और जो क्षार होता है वह क्षार क्या कर देता है कि जो लाल लिटमस पेपर होता है, लाल लिटमस पेपर को क्या कर देता है? नीला कर देता है, राइट। अब इसको याद करने के लिए एक ट्रिक है क्या कि जैसे अनिल, अनिल अ मतलब हो जाएगा अम्ल, नी मतलब हो जाएगा नीला और ला से लाल, मतलब कि अम्ल जो है वह नीले से लाल कर देता है। और छलनी घरों में यूज करते हैं ना, तो छलनी, छिलनी बोल दो तो वही, तो छ से क्या हो जाएगा? क्षार। अपन ये एक याद करने के लिए है ना, तो क्षार क्या कर देगा? ला से लाल हो जाएगा और नी से नीला, मतलब कि ये क्या कर देता है कि लाल पेपर को नीला कर देता है। अगर आप अनिल बस एक किसी का नाम याद कर लीजिए, अनिल अपने फ्रेंड में से या ऐसा भी कुछ भी, अनिल बस याद कर लीजिए। तो अगर अनिल आपको याद है तो वहां से आप गेस कर सकते हैं कि क्षार क्या करेगा, क्योंकि अगर अनिल अम्ल क्या करता है, नीले से लाल कर देता है, तो आप, आप बता सकोगे कि क्षार लाल से नीला कर देगा, है ना, अगर आप पढ़े हो तो, राइट। तो इसमें क्या करेंगे, इसमें अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर, लिटमस पेपर। अम्ल एवं क्षार के परीक्षण के लिए किसका उपयोग करते हैं हम? लिटमस पेपर का। A is the right option.
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? सभी लवण होते हैं। अब लवण, लवण मतलब साल्ट्स। क्या बोला? सभी लवण क्या होते हैं? साल्ट्स होते हैं। जो साल्ट्स होते हैं, साल्ट्स मतलब क्या आ जाएगा अपने इस पे NaCl हो जाएगा, MgCl2 हो जाएगा, KCl हो जाएगा, है ना। ये सभी क्या हैं? लवण हैं। अब इनको हम क्या करें कि अगर इसको हम पानी में मिलाते हैं तो पानी में मिलाएंगे तो क्या हो जाएंगे? ये टूट जाएंगे। किसमें विभाजित हो जाएंगे? जो Na है वह Na plus Cl minus में हो जाएगा, है ना, Na plus Cl minus में। जो MgCl2 है ये Mg plus two और Cl minus में हो जाएगा, टू Cl minus, है ना। और जो KCl है K plus Cl minus में हो जाएगा। तो ये क्या हो रहे हैं? अपने आयनों में क्या हो रहे हैं? आयन में विभाजित हो रहे हैं, आयनों में विभक्त हो रहे हैं। तो ये ऐसा क्या कहलाता है? वैद्युत अपघट्य कहलाता है, राइट। तो इस पे अपना सभी लवण क्या होते हैं? वैद्युत अपघट्य होते हैं। और जो वैद्युत अनपघट्य, वैद्युत अनपघट्य मतलब ये क्या होते हैं? नॉन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, राइट, इनसॉल्यूबल होते हैं। तो ये क्या हो गए? वैद्युत अनपघट्य हो गए। तो सभी लवण कैसे होते हैं? वैद्युत अपघट्य। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? B number, B is the correct option, right. आप सभी अम्ल धातुओं से अभिक्रिया कर कौन सी गैस देते हैं? तो जो हमारे अम्ल हैं वह धातुओं से क्रिया करेंगे तो वह कौन सा, कौन सी गैस देंगे? तो अगर किसी अम्ल की किसी धातु से क्रिया कराई जाए तो कौन सी गैस मिलेगी? जैसे अपन HCl है, ये क्या हुआ? एक अम्ल है, इसकी कोई धातु जैसे जिंक से क्रिया करा रहे हैं तो क्या देगा? ZnCl2, मतलब यहाँ पे दो आ जाएगा, बैलेंस करेंगे और कौन सी गैस निकल जाएगी? हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। तो कौन सी गैस देते हैं? हाइड्रोजन गैस देते हैं। और अभी हमने बता दिया है कि अम्ल और क्षार के परीक्षण के लिए क्या, कौन सा पेपर यूज करते हैं? लिटमस पेपर यूज करते हैं। और जो लिटमस पेपर है, लिटमस पेपर कहाँ से मिलता है अपने को? लाइकेन से मिलता है। कहाँ से मिलता है? लाइकेन से। जो लाइकेन है, लाइकेन किस किस से मिलकर बना होता है? फंगस और एल्गी से। ये सहजीवी, सहजीवी होते हैं, सिम्बायोटिक, साथ जिएंगे साथ साथ मरेंगे वाले ये होते हैं। तो फंगस और एल्गी के कॉम्बिनेशन से जो हमारा क्या बनता है? लाइकेन। लाइकेन से हमको क्या मिलता है? लिटमस पेपर मिलता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है? क्षारीय घोल का पीएच मान होता है। क्षारीय घोल का पीएच मान क्या होता है? सात से कम, सात से अधिक या शून्य या उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो क्षारीय हम कैसे मानेंगे कि ये क्षारीय है कि अम्ल? इसको कहाँ से मापते हैं? एक पीएच स्केल होती है। पीएच स्केल में जीरो से लेकर के चौदह तक मान होते हैं। जो सेवन होता है वह सेवन क्या होता है? न्यूट्रल, उदासीन होता है। और जो पीएच स्केल है वह पीएच स्केल किसने दिया है? सोरेनसन ने, सोरेनसन ने दिया है पीएच स्केल, राइट। तो अगर यदि क्या हो सात से अधिक हो तो वह क्या है? क्षार हैं। और सात से कम है तो वह क्या कहलाते हैं? अम्ल कहलाते हैं। मतलब सात से अधिक, सात से अधिक क्या कहलाएंगे? क्षार। और सेवन से कम क्या कहलाएंगे? अम्ल कहलाते हैं। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? क्षारीय घोल का पीएच मान कितना होता है? सात से अधिक। और जो शून्य है, शून्य को हम किस में लेंगे? शून्य भी एसिडिटी पे आ, एसिड पे ही आ जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है? सोडियम एवं पोटेशियम को केरोसिन में रखा जाता है, क्यों रखा जाता है भाई? निम्न कारण कक्षा आठ के विद्यार्थियों द्वारा दिए जाते हैं। तो कक्षा आठ के विद्यार्थी बताते हैं कि सोडियम और पोटेशियम को केरोसिन में क्यों रखा जाता है। तो क्या बताते हैं सुन लीजिए हम, तो सुन लेते हैं हम कि वो क्या बोलते हैं। ए नंबर क्या कहता है कि दोनों उच्च क्रियाशील एवं वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया कर लेते हैं। और बी क्या कहता है कि दोनों उच्च विषैले हैं एवं विषैली फ्यूमस देते हैं, या दोनों उच्च क्रियाशील एवं वातावरण से में ऑक्सीजन से क्रिया कर लेते हैं, या केरोसिन वायु में धातु की ऑक्सीजन से क्रिया को रोकने के रोकने में सहायता करता है। तो कक्षा आठ के विद्यार्थियों द्वारा दिए गए उपयुक्त कारण कारणों का चुनाव कीजिए। केवल ए, केवल सी एवं डी, केवल बी या केवल सी एवं बी। तो इनमें से अपना राइट आंसर कौन सा होगा अपने को बताना है। तो क्या जो अपने सोडियम और पोटेशियम, सोडियम और जो पोटेशियम होते हैं वो सबसे क्या होते हैं? सबसे सक्रिय धातु, सबसे क्रियाशील होते हैं, है ना। और ये केरोसिन में क्यों रखे जाते हैं? क्योंकि ये वायुमंडल के संपर्क में क्या होती है? ऑक्सीजन होती है। और जैसे ही ये ऑक्सीजन से क्रिया करते हैं तो क्या कर देते हैं? आग उत्पन्न कर देते हैं, है ना। तो ये और केरोसिन में क्यों रखते हैं? क्योंकि केरोसिन में क्या होता है कि ऑक्सीजन नहीं पाई जाती है। तो इसमें क्या है, सी नंबर में उन्होंने क्या किया कहा है कि दोनों उच्च सी क्रियाशील है एवं वातावरण में ऑक्सीजन से क्रिया कर लेते हैं, तो उन्होंने तो सही बोला है, है ना। और डी में भी क्या बोला है कि केरोसिन वायु में धातु की ऑक्सीजन के से क्रिया को रोकने में सहायता करता है। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर, सी एवं डी।
तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी एवं डी। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नीचे दी गई धातुओं और अधातुओं का मिलान उनके उपयोगों से कीजिए। आपको धातु दी गई हैं, धातु और अधातुएं दी गई हैं, उनका क्या उपयोग होता है उसके आधार पर हमको मिलान करना है। तो आयोडीन, आयोडीन का उपयोग हम किस में करते हैं? किस में करते हैं? वुंड हीलिंग में करते हैं। घावों को भरने के लिए किसका उपयोग करते हैं? आयोडीन का। तो ए का क्या हो जाएगा? दो। मरकरी, मरकरी किस में पाई जाती है, किस में देखते हो आप लोग? थर्मामीटर में, तापमापी में मरकरी का यूज करते हैं। मरकरी का साइन क्या होता है? एच जी। तो बी का क्या हो जाएगा? तीन। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का उपयोग कहाँ किया जाता है? खाद्य पदार्थों की डिब्बाबंदी में। आप लोग देखे होंगे कि आप लोग खाद्य के खाद्य सामग्री कोई भी डिब्बा लेके आओ, अचार का डिब्बा लेके आओ या सोन पपड़ी का डिब्बा लेके आओ, उसके ऊपर एक एल्यूमिनियम की परत देखी होगी ना, एक पन्नी लगी हुई होती है। तो वह क्या है? यानी कि खाद्य पदार्थों की डिब्बाबंदी में ये सभी के घरों में आते होंगे कुछ ना कुछ, है ना, तो उसमें आप लोगों सभी लोगों ने देखा होगा। तो सी का क्या हो जाएगा? फोर। अब डी क्लोरीन, क्लोरीन का उपयोग हम किस में करते हैं? जल शोधन में, वाटर प्यूरिफिकेशन में उपयोग करते हैं क्लोरीन का। तो एक। अब देख लीजिए ए का दो, बी का तीन और सी का चार, डी का फर्स्ट। तो इस किस में दिख रहा है? सी नंबर में। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? C. C is the correct option, right. Next question की ओर आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आप लोगों के लिए है कि कोई छात्र सोडियम हाइड्रोक्साइड के तनु विलयन की एक बूंद पहले नीले लिटमस पेपर पर और फिर लाल लिटमस पेपर पर डालता है, वह यह परीक्षण करेगा कि नीला लिटमस पेपर लाल हो जाता है और लाल लिटमस पेपर नीला हो जाता है। बी नंबर है कि नीले लिटमस पेपर में कोई परिवर्तन नहीं है, नहीं होता है और लाल लिटमस पेपर नीला हो जाता है और लाल लिटमस पेपर में कोई परिवर्तन नहीं होता और नीला लिटमस पेपर लाल हो जाता है। नीला लिटमस पेपर रंगहीन हो जाता है और लाल लिटमस पेपर में कोई परिवर्तन नहीं हो। तो अगर आप लोगों ने इस वीडियो को जो जिसने इस वीडियो को शुरू से लेकर अभी तक देखा होगा तो उससे ये आंसर बन जाएगा, और जिसने नहीं देखा है तो उससे ये कतई नहीं बनेगा। आ, अगर आपने पहले पढ़ा है तो बन जाएगा, और अगर आपसे नहीं बन रहा है तो आप एक बार फिर से वीडियो को शुरू से देख लीजिए ताकि आपको ये आंसर बन जाए। और हाँ, इसका उत्तर आप ज़रूर से ज़रूर देना, क्योंकि मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा, आपके उत्तर का इंतज़ार रहेगा। मैं आपके उत्तर को देखाऊं देखूंगा, राइट।
तो अब हम क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं और जाने से पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। हाँ, और अपने दोस्त भाई जो भी हैं तो उन लोगों को ये वीडियो शेयर कर दें ताकि वे भी इसका लाभ ले सकें। और आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं तो आप हमारे Telegram channel Optimum Education Guidance से जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मिल जाएंगे और आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा कि वीडियो डल कितने बजे आएगी, कितने बजे नहीं आएगी। हाँ, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।